हेलो व्यूअर्स, हम कर रहे हैं कक्षा नौवीं की वार्षिक परीक्षा की तैयारी और इसमें हम कर रहे हैं एक एक नंबर के प्रश्नों की तैयारी, क्योंकि एक एक नंबर के कुल बत्तीस प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे और इन बत्तीस प्रश्नों में से आठ नंबर के एक एक नंबर वाले जो प्रश्न हैं वह आठ नंबर मतलब आठ प्रश्न ब्रिज कोर्स में से आने वाले हैं। तो यदि आपने ब्रिज कोर्स वाला वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में आप जाकर देख सकते हो ब्रिज कोर्स का वीडियो, क्योंकि ब्रिज कोर्स में से कुल दस नंबर के प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे, जिसमें आठ नंबर के प्रश्न ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मतलब एक एक नंबर के प्रश्न होंगे। इसके बाद बाकी अध्याय से एक एक नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो अध्याय छः तक के हमने कर लिए थे इसके पार्ट वन में, यदि वह आपने नहीं देखा तो पहले आप वह देख लो, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। आज हम करने वाले हैं अध्याय सात त्रिभुज, और इसमें एक एक नंबर के दो प्रश्न आने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर पहला है, दो आकृतियाँ दो आकृतियाँ सर्वांगसम होती है यदि उनका, तो यदि दो आकृतियाँ सर्वांगसम होती है कब होगी, यदि उनका, तो इसका आ जाएगा एक ही आकार और माप हो। यदि उनका एक ही आकार और माप होता है तो दो आकृतियाँ सर्वांगसम होती है। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, त्रिभुज के बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण होते हैं। तो त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण समान या बराबर होते हैं, हमें पता है, क्योंकि इस अध्याय के जब सवाल करे थे तब हमने यह करा था कि त्रिभुज के बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न है, एक समकोण त्रिभुज एबीसी में कोण बी समकोण है। ठीक है, कोण बी जो है समकोण है। यदि कोण सी 45 डिग्री है तो कोण ए की माप होगी, तो बहुत आसानी से कर सकते हैं क्योंकि हमें समकोण त्रिभुज दे रखा है, जैसे ठीक है ये समकोण त्रिभुज हम मान लेते हैं और इसमें जो कोण बी है मतलब ये वाला जो कोण है इसके नाम दे दिया हमने एबीसी, और यह जो कोण है यह समकोण है कोण बी। अब यदि कोण सी 45 डिग्री है, ये मतलब ये कोण जो 45 डिग्री हो गया, ये हमें बता ही दिया कि 90 डिग्री है, तो कोण ए की माप बतानी है। तो हमें पता है कि त्रिभुज के जो तीनों कोण होते हैं, त्रिभुज के तीनों कोणों की माप होती है 180 डिग्री। तो हमें यहाँ 90 और 45 तो दे रखे हैं, मतलब एक कोण 90 का है, समकोण वाला एक कोण 45 का है, तो यहाँ हो जाएंगे पाँच और नौ और चार हो गए तेरह, एक सौ ते, एक सौ तेईस, तो एक सौ अस्सी में से एक सौ तेईस घटा देंगे अब यहाँ पर, तो यहाँ बचेंगे पाँच और यहाँ सात में से तीन कम होंगे तो तीन चार पाँच छः सात चार बचेंगे, मतलब ये कोण हो जाएगा पैंतालीस डिग्री का। तो इस प्रकार ये त्रिभुज के तीनों कोणों के माप हमने निकाल लिए, क्योंकि हमें कोण भी समकोण दिया था, क्योंकि हमें पता है समकोण मतलब नब्बे डिग्री होता है, तो हमने लिख दिया है नब्बे डिग्री का समकोण है। सी पैंतालीस डिग्री का, तो तीसरा कोण कितने माप का होगा, तो हमने इसे निकाल लिया है। दो कोणों की माप में से कुल माप जो होनी है उसको यदि घटा देंगे तो तीसरे कोण की माप आ जाएगी, तो यहाँ पर आ गया है पैंतालीस डिग्री होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें है समान भुजाओं वाले दो वर्ग, तो समान भुजाओं वाले दो वर्ग सर्वांगसम होते हैं, सर्वांगसम होते हैं। इसके बाद है त्रिभुज के बराबर कोणों की सम्मुख भुजाएँ बराबर होती है, क्योंकि बराबर कोण है तो सम्मुख भुजाएँ बराबर होगी, या भी या फिर हम यह भी कह सकते हैं कि सम्मुख भुजाएँ बराबर हो है तो उनके सम्मुख कोण भी बराबर होंगे। इसके बाद तीसरा है, यदि एक त्रिभुज की तीनों भुजाएँ दूसरे त्रिभुज की तीनों भुजाओं के बराबर हो तो दोनों त्रिभुज तो दोनों त्रिभुज क्या होंगे, हम बता सकते हैं कि दोनों त्रिभुज होंगे सर्वांगसम, ठीक है, दोनों त्रिभुज होंगे सर्वांगसम। इसके बाद अगला है, एक त्रिभुज जिसकी दो भुजाएँ बराबर हो, दो भुजाएँ बराबर हो त्रिभुज कहलाता है तो वह क्या कहलाएगा, समद्विबाहु त्रिभुज। यदि भुजाएँ बराबर है तो त्रिभुज कहलाएगा समद्विबाहु त्रिभुज। इसके बाद अगला प्रश्न नंबर तीसरा करेंगे, सत्य और असत्य लिखना हमें यहाँ पे। तो इसमें पहला है समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 50 डिग्री होता है, तो यह असत्य है, ऐसा नहीं है। फिर दूसरा है यहाँ पे जो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 50 डिग्री होता है गलत है, क्योंकि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है, ठीक है। इसके बाद है समान त्रिज्याओं वाले दो वृत्त सर्वांगसम होते हैं, तो यह सत्य है। यदि एक त्रिभुज की दो भुजा और अंतर्गत कोण दूसरे त्रिभुज की दो भुजा और अंतर्गत कोण बराबर हो तो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं, तो यह सत्य है। इसके बाद चौथा है, एक त्रिभुज के दो कोण और एक भुजा दूसरे त्रिभुज के दो कोणों दो कोणों और संगत भुजा के बराबर होने पर भी दोनों त्रिभुज सर्वांगसम नहीं होते, तो यह असत्य कथन है। अगला है, एक त्रिभुज के दो कोण और अंतर्गत भुजा दूसरे त्रिभुज के दो कोणों और अंतर्गत भुजा के बराबर हो तो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं, तो यह सत्य है। इसके बाद अगला देखेंगे हम, सर्वांगसम आकृतियाँ किसे कहते हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर चौथा है, सर्वांग सर्वांगसम आकृतियाँ किसे कहते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे वे आकृतियाँ, सर्वांगसम आकृतियाँ पूछा है तो वे आकृतियाँ जिनके वे आकृतियाँ जिनके आकार और जिनके आकार और माप समान हो। सर्वांगसम आकृतियाँ कौन सी आकृतियाँ होती है? वे आकृतियाँ जिनके आकार और माप समान हो, वे सर्वांगसम आकृतियाँ कहलाती है। इसके बाद अगला है समबाहु त्रिभुज क्या होता है। समबाहु नाम से ही पता चल रहा है जिसकी सभी भुजाएँ बराबर हो, तो त्रिभुज में तीन ही भुजाएँ होती है, तो हम लिखेंगे ऐसा त्रिभुज, ऐसा त्रिभुज जिसकी, ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं तीनों भुजाएं बराबर हो, तीनों भुजाएं बराबर हो तो वह समबाहु त्रिभुज कहलाता है। इसके बाद तीसरा है, समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण की माप क्या होती है? समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण की माप क्या होती है? तो इसका उत्तर होगा साठ डिग्री। समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण की माप होती है साठ डिग्री। अब हम देखते हैं अगला अध्याय। अगले अध्याय के इम्पोर्टेंट जो ऑब्जेक्टिव है, तो अगला अध्याय है चतुर्भुज और इसमें से एक नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा। चतुर्भुज में से एक ही प्रश्न आएगा ऑब्जेक्टिव में, तो इसे देख लेते हैं हम। किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है, तो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है तीन सौ साठ डिग्री। अगला है, यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो तो वह होगा, तो वह क्या होगा? आयत होगा। ठीक है, इसके बाद तीसरा, यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो और परस्पर लंबवत समद्विभाजित करे तो वह होता है, वह होता है एक वर्ग। इसके बाद है वर्ग एक आयत है और वर्ग एक आयत है और एक समचतुर्भुज भी है, एक समचतुर्भुज भी है। इसके बाद है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला है एक समांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजाएं, तो सम्मुख भुजाएं कैसी होती है? बराबर होती है। इसके बाद यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करे तो वह एक, तो कैसा होगा? समांतर चतुर्भुज होगा, समांतर चतुर्भुज होगा, समांतर चतुर्भुज होता है। इसके बाद आयत का प्रत्येक कोण एक समकोण होता है, आयत का प्रत्येक कोण एक समकोण मतलब 90 डिग्री का होता है। इसके बाद चौथा है एक समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर, समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर लंब होते हैं। और अगला है एक समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को परस्पर समद्विभाजित करते हैं। चतुर्भुज के समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को परस्पर समद्विभाजित करते हैं। तो इस प्रकार रिक्त स्थानों में आंसर आएंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है सत्य असत्य। एक आयत अथवा एक समचतुर्भुज एक वर्ग होता है तो यह असत्य है। एक वर्ग एक आयत है और एक समचतुर्भुज भी है तो यह सत्य है। आयत के विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं और बराबर होते हैं, यह सत्य है। वर्ग के विकर्ण परस्पर समकोण पर न तो समद्विभाजित और न बराबर होते हैं तो यह असत्य कथन है। इसके बाद अगला है समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करते हैं तो यह सत्य है। इसके बाद अगला देखते हैं, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। किसी समांतर चतुर्भुज का एक विकर्णों से कितने सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है? तो यहाँ पर एक विकर्ण है, समान समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण।
तो इसे कितने भागों में विभाजित करता है? तो यहाँ आ जाएगा दो भागों में। जैसे यहाँ पर एक समांतर चत, समांतर चतुर्भुज हमने बना दिया है, यदि एक विकर्ण हमने इसका बनाया तो इसे दो, ठीक है, ये दो त्रिभुजों में विभाजित करेगा। इसके बाद अगला, यदि एक चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर हो तो उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर आ जाएगा समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, ठीक है। इसके बाद अगला है, एक समांतर चतुर्भुज के कोणों के समद्विभाजक क्या बनाते हैं? तो उनके समद्विभाजक बनाते हैं आयत। अगला है, यदि एक चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर हो तो उसे क्या कहेंगे? तो उसे कहेंगे समांतर चतुर्भुज, ठीक है, समांतर चतुर्भुज कहेंगे। इसके बाद हम अगला अध्याय नौ देखेंगे। नौ अध्याय के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो नौ अध्याय नौ में से भी दो नंबर के प्रश्न ऑब्जेक्टिव में आने वाले हैं, दो नंबर के आएंगे यहाँ से भी, तो यह भी इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। तो इसमें पहला प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसमें पहला, निम्नलिखित आकृतियों में कौन-कौन सी आकृतियाँ एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित है? तो कौन सी ऐसी आकृतियाँ जो एक ही आधार और एक ही जो है समांतर रेखाओं के बीच स्थित है? तो इसमें आ जाएगा, तो इसका आंसर होगा पहला, तीसरा और पांचवा, ये आकृतियाँ एक ही आधार पर स्थित है। अगला प्रश्न है, त्रिभुज की एक मध्यिका उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले कितने त्रिभुजों में विभाजित करती है? तो इसका आंसर आएगा दो, ठीक है, दो त्रिभुजों में विभाजित करती है। इसके बाद तीसरा है, समांतर चतुर्भुज के दोनों विकर्णों से बराबर क्षेत्रफलों वाले कितने त्रिभुजों में बांटते हैं? तो इसका आंसर आ जाएगा चार, चार, क्योंकि दोनों विकर्ण, एक विकर्ण दो त्रिभुजों में विभाजित कर रहा था और दोनों विकर्ण आ जाएंगे तो चार त्रिभुजों में विभाजित करेंगे। इसके बाद अगला, यदि एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का होता है, तो इसका आ जाएगा आधा। अब अगला प्रश्न देखते हैं, सत्य असत्य। तो इसमें पहला है, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल उसके आधार और संगत शीर्षलंब का गुणनफल होता है, तो यह सत्य है। दूसरा है, एक ही आधार या बराबर आधारों वाले एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित त्रिभुज क्षेत्रफल में बराबर होते हैं, तो यह भी सत्य है। तीसरा, दो सर्वांगसम आकृतियों के क्षेत्रफल बराबर नहीं होते, तो यह असत्य है। और चौथा है, एक आकृति का क्षेत्रफल उस आकृति द्वारा घेरे गए तल के भाग से संबंध किसी मात्रक में एक संख्या होती है, तो यह कथन सत्य है। इसके बाद रिक्त स्थान देख लेते हैं हम। तो इसमें पहला है, एक ही आधार या बराबर आधारों वाले बराबर क्षेत्रफलों वाले त्रिभुज एक ही तो यहाँ पे आएगा एक ही में स्थित होते हैं, तो यहाँ आ जाएगा एक ही समांतर रेखा में स्थित होते हैं, एक ही समांतर रेखा में स्थित होते हैं। इसके बाद अगला एक ही आधार या बराबर आधारों वाले और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित समांतर चतुर्भुज क्षेत्र में, तो क्षेत्र में कैसे होंगे? वह बराबर होते हैं, ठीक है, बराबर होते हैं। अगला है त्रिभुज का क्षेत्रफल उसके आधार और संगत शीर्ष लंब के गुणनफल का आधा होता है, आधा होता है, ठीक है। इसके बाद अगला है एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो इसमें पहला है एक ही आधार वाले और बराबर क्षेत्रफलों वाले समांतर चतुर्भुज किसके बीच स्थित होते हैं? तो यहाँ पर यहाँ पर आ जाएगा एक ही समांतर रेखाओं के बीच, ठीक है, एक ही समांतर रेखाओं के, एक ही समांतर रेखाओं के बीच। इसके बाद अगला है यदि P अ क्यू क्रमशः समांतर चतुर्भुज ABCD की भुजाओं DC और AD पर स्थित बिंदु है तो क्या एरिया APB बराबर होगा एरिया BQC के? तो यहाँ पे हम लिखेंगे हाँ, यह बराबर होगा, ठीक है। इस, इससे संबंधित प्रमेय हमने करी थी जब हमने इस अध्याय के क्वेश्चन कर रहे थे तो हमने प्रमेय करी थी। इसके बाद प्रश्न है, किसान के पास समांतर चतुर्भुज PQRS के रूप में खेत था, उसने RS पर स्थित कोई बिंदु A लिया और उसे P और Q से मिला दिया, खेत कितने भागों में विभाजित हो गया? तो देखो हम इसको ऐसे समझ सकते कि यह जो समांतर चतुर्भुज के रूप में एक खेत है किसान के पास में और उसे बोल दिया हमने PQRS ये खेत है, उसने RS पर स्थित कोई बिंदु A लिया, मान लो ये बिंदु ले लिया A यहाँ पर, और उसे P और Q से मिला दिया, तो हम भी मिला देते P से और Q से मिला दिया, खेत कितने भागों में विभाजित हो गया? तो देखो कितने भागों में विभाजित हो गया, एक भाग ये, एक भाग ये और एक भाग ये, तो एक दो और तीन भाग में विभाजित हो गया। तो इसका आंसर क्या आएगा यहाँ पर, तीन भागों में विभाजित हो गया, तीन भागों में। इसके बाद चौथा है त्रिभुज एबीसी में बीसी आधार तथा एबी शीर्ष लंब है, तो त्रिभुज के क्षेत्रफल को सूत्र के रूप में व्यक्त कीजिए। तो हमें यहाँ पर सूत्र के रूप में इसे व्यक्त करना है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल यहाँ पर हमें पता है कि त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, ठीक है, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई होता है। अब यहाँ पर हमें क्या बोला है कि बीसी तो आधार है और ए बी शीर्ष लंब है, मतलब बीसी आधार है तो आधार के स्थान पर हम लिख देंगे बीसी, आधार की जगह हमने लिख दिया बीसी और ऊंचाई के स्थान पर इसका शीर्ष लंब आ जाएगा ए बी, तो यहाँ पर आ जाएगा इसका उत्तर एक बटा दो बी सी गुणा ए बी, ठीक है, यह आंसर आएगा एक बटा दो बी सी गुणा ए बी। तो इस प्रकार यह अध्याय नौ के भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो चुके हैं। इसके बाद हम देखते हैं अगला अध्याय दस।
वृत्त वाला, तो वृत्त में से भी दो नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं, तो इसे भी हम देख लेंगे। तो इसमें पहला जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तीन असरेखीय बिंदुओं से जाने वाले वृत्तों की संख्या होती है, तो इसमें आ जाएगा एक। दूसरा है, एक वृत्त का व्यास आठ सेंटीमीटर है तो वृत्त की त्रिज्या होगी, ठीक है, त्रिज्या लिखा है। अब यहाँ पे व्यास है आठ सेंटीमीटर, तो त्रिज्या कितनी होती है? त्रिज्या होती है व्यास की आधी होती है। तो जब भी आपको व्यास दिया हो और त्रिज्या पूछी हो तो व्यास का यदि आधा कर देंगे, दो एकम दो, दो चौक आठ, तो कितना आ गया? चार। तो इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी? चार, ठीक है। और यदि त्रिज्या दे रखी हो हमें, त्रिज्या दे रखी हो और व्यास पूछा तो त्रिज्या को क्या कर देंगे, जैसे हमें बोला है कि त्रिज्या चार है उसका व्यास कितना होगा, तो हम चार में दो का गुणा कर देंगे, इसको डबल कर देंगे तो व्यास आ जाएगा आठ, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा चार। इसके बाद हम देखेंगे रिक्त स्थान। इसमें पहला वृत्त का केंद्र, ठीक है, वृत्त का केंद्र वृत्त के में स्थित होता है, बहिर्भाग में या अभ्यंतर में, तो इसका आंसर आ जा आ जाएगा अभ्यंतर में। जैसे वृत्त है, ये वृत्त है और इसका केंद्र बिंदु यह है, तो इसके अंदर स्थित होता है तो अंदर को बोलते हैं अभ्यंतर। यदि बाहर कहीं स्थित होगा तो हम बोलेंगे बहिर्भाग में, तो यहाँ आएगा अभ्यंतर में। दूसरा है, एक बिंदु जिसकी वृत्त के केंद्र से दूरी वृत्त से अधिक हो, वृत्त के में स्थित होगा, तो कहाँ होगा हम आसानी से बता सकते हैं कि वो बहिर्भाग में स्थित होगा, क्योंकि उसके वृत्त के केंद्र से दूरी वृत्त से भी अधिक है तो तो उसके बाहर ही स्थित होगा। फिर तीसरा है, एक चाप होता है जब इसके सिरे पर एक व्यास के सिरे हो, तो एक चाप कैसा होगा? अर्धवृत्त। अर्धवृत्त होता है जब इसके सिरे एक व्यास के सिरे हों, ठीक है, व्यास के सिरे होंगे तो वह अर्धवृत्त कहलाएगा। जैसे यह ये वाला जो चाप है, यह ये जो चाप है, ठीक है, इसके सिरे वृत्त के व्यास पर स्थित है, मतलब ये कैसा है? अर्धवृत्त, क्योंकि इससे आधा वृत्त बन जाता है। इसके बाद है अगला जो है, वृत्तखंड एक चाप तथा के बीच हो बीच स्थित होता है, तो चाप और जीवा के बीच स्थित होता है, ठीक है, चाप और जीवा के बीच स्थित होता है। अगला, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का व्यास होता है। सबसे बड़ी जीवा कौन सी होती है उसकी? वृत्त का व्यास। इसके बाद हम देखेंगे सत्य असत्य। इसमें पहला है, केंद्र को वृत्त पर किसी बिंदु से मिलाने वाला रेखाखंड वृत्त की त्रिज्या होती है, तो यह सत्य है। दूसरा है, एक वृत्त में समान लंबाई की परिमित जीवाएं होती है, तो यह असत्य है। यदि एक वृत्त को तीन बराबर चापों में बांट दिया जाए तो प्रत्येक भाग दीर्घ चाप होता है, तो यह असत्य है। वृत्त की जीवा जिसकी लंबाई त्रिज्या से दो गुनी हो वृत्त का व्यास है, तो यह सत्य है।
त्रिज्यखंड जीवा एवं संगत चाप के बीच का क्षेत्र होता है तो यह असत्य है। और वृत्त एक समतल आकृति है तो यह सत्य कथन है। इसके बाद हम देख लेते हैं एक शब्द या वाक्य में उत्तर। इसमें पहला एक वृत्त जिस तल पर स्थित है उसे कितने भागों में विभाजित करता है, तो उसे कितने भागों में विभाजित करता है? वृत्त जिस तल पर स्थित है उसे कितने भागों में विभाजित करता है, तो यहाँ आ जाएगा तीन भागों में विभाजित करता है। इसके बाद है उस जीवा को जो वृत्त के केंद्र से होकर जाती क्या कहलाती है? वृत्त के केंद्र से होकर जाने वाली जीवा उसका व्यास होती है। इसके बाद अगला है वृत्त किसे कहते हैं? वृत्त किसे कहते हैं? तो यहाँ पर आ जाएगा किसी तल में, किसी तल में स्थित सभी बिंदुओं का, सभी बिंदुओं का समूह, तल में स्थित सभी बिंदुओं का समूह जो तल को, जो तल को एक स्थिर बिंदु से, एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर हो, समान दूरी पर हो। ठीक है, किसी तल में स्थित सभी बिंदुओं का समूह जो तल का एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर हो, तल पर, जो तल पर, यहाँ पे तल पर एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर हो, ठीक है, वह वृत्त कहलाता है। इसके बाद अगला है चौथा, यदि दो वृत्त परस्पर दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करें तो उनके केंद्र उभयनिष्ठ जीवा के लंब समद्विभाजक पर स्थित होता है अथवा नहीं, तो यहाँ पे आ जाएगा होता है। ठीक है, होता है, होता है। तो इस प्रकार अध्याय दस के इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो चुके हैं। इसके बाद के प्रश्न अगले वीडियो में बनाए जाएंगे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।